पाकिस्तान इस वक्त बॉखलाया हुआ है भारत की तरफ से एक मिसाइल रास्ता भटक कर पाकिस्तान में क्या जागिरी वहां तो भूचाल ही आ गया वैसे आपको बता दें कि भारत की इस मिसाइल से पाकिस्तान में किसी को कोई भी नुकसान नहीं पहुचा और तो और भारत ने अपनी तरफ से इस घटना पर खेद भी जता दिया लेकिन अब पाकिस्तान बात का बतंगड बना रहा है शुरुआत में तो पाकिस्तान ने काफी समझदारी से इस पूरे मामले पर बरताव किया लेकिन अब वहां के निताओं ने इस पर घटिया राजनिती शुरू कर दी है भारत की इस मिसाइल से पाकिस्तान में ऐसा डर बैठ गया है कि अब पाकिस्तान ने अपने आपको ही बरबाद करने वाले कदम उठाने शुरू कर दिये हैं अब देखिए पाकिस्तान ने अचानक भारत को जवाब देने के लिए कुछ ऐसा किया जिसे देख अब पूरी दुनिया में उसका मजाग बन रहा है आपको बता दें कि गलती से पाकिस्तान में गिरी भारतिय मिसाइल के जवाब में पाकिस्तान ने भी एक मिसाइल परिक्षण किया जो पूरी तरह से फेल हो गया आपको बता दें कि पाकिस्तान ने सिंध इलाके में एक मिसाइल का परिक्षण किया लॉंच होने के कुछी सेकिंड बाद ये मिसाइल अपने रास्ते से भटक गई और वहीं भट गई ये मिसाइल अपने लक्षे तक बिना पहुँचे ही सिंध के एक एक इलाके में जागीरी भारत को चुनोती देने के चक्कर में पाकिस्तान का अब ऐसा मजाक उड़ रहा है कि वहां के अधिकारियों ने तो अब ये बोलना शुरू कर दिया है कि उन्होंने कोई परिक्षन किया ही नहीं बहराल पाकिस्तान के इस फ्लॉप मिसाइल परिक्षन की चर्चा वहां की मीडिया में खूब हो रही है लोग सोशल मीडिया पर बोल रहे हैं कि पाकिस्तान की मिसाईल अगर रास्ता भटकती है तो वो पाकिस्तान पर ही गिर जाती है